हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। और इस नाश्ते को हम बनाएंगे बहुत ही कम तेल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। मैंने गेहूं का आटा दो कप लिया है। जिस आटे से हम रोटियां बनाते हैं ना, बस वही आटा मैंने लिया है। इसमें हम डाल देंगे सूजी दो चम्मच। सूजी डालने से क्या होगा, नाश्ता हमारा खस्ता बनेगा। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है। कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे एक चम्मच और इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल एक चम्मच और साथ में अजवाइन डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच और इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी एक बड़ा चम्मच। कसूरी मेथी डालने से क्या होगा ना, नाश्ता हमारा बहुत ही टेस्टी बनेगा। मोयन के लिए एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे थोड़ी सी और सभी चीज़ों को आटे में अच्छी तरह से मिला लेना है। आटे में पानी डालकर इसका सख्त आटा लगा लेना है। जैसे हम रोटियों का आटा लगाते हैं ना, बस वैसे ही हमें आटा लगाना है। और अब हम क्या करेंगे, इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। तो चलिए आटे को एक तरफ रख देते हैं। अब हम बना लेते हैं फिलिंग। फिलिंग बनाने के लिए मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने उबाल लिया और इसके मैंने छिलके निकाल लिए हैं। अब हमें करना क्या है, आलू को हमें मैश कर लेना है। आप चाहे तो आलू को कद्दूकस भी कर सकते हैं। बस इस तरह से हमें अच्छी तरह से मैश कर लेना है, कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। आलू में डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च और अगर आप तीखा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो मिर्च ज़्यादा डाल सकते हैं। जीरा डाल देंगे आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच और साथ में डाल देंगे गरम मसाला वन फोर्थ चम्मच। अमचूर पाउडर डाल देंगे एक चम्मच। अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है और सभी मसालों को आलूओं में अच्छी तरह से मिला लेना है। आप चाहे तो इसमें मटर, प्याज या तो फिर पनीर भी डाल सकते हैं। और बस हमें करना क्या है, बस इस तरह से हमें आलू के बॉल्स बना लेना है। तो चलिए आटे को भी 10 मिनट हो चुके हैं। आटे को हमें अच्छी तरह से एक बार फिर से मसल लेना है और इसे हम चिकना कर लेंगे। दोस्तों, इस आटे से आप ना पूरी या तो फिर पराठे भी बना सकते हैं। अब हमें करना क्या है, इस आटे से हमें दो बड़ी लोई बना लेना है और सूखा आटा लगा के हमें इसे बेल लेना है। आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से दो बड़ी लोई बना ली है। तो चलिए इसकी रोटियां बना लेते हैं। लोई में हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और इसकी बड़ी रोटी बना लेंगे। रोटी हमें ज़्यादा पतली भी नहीं बनाना है और ना ज़्यादा मोटी बनाना है। नॉर्मली हम जो घर में रोटी बनाते हैं ना, बस उस साइज में उससे हमें बड़ी बनाना है। गिलास या कोई कटोरी से इस तरह से हम छोटी छोटी पूड़ियाँ काट लेंगे। इन पूड़ियों का साइज आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। और ये जो एक्स्ट्रा का आटा है ना, इसे हम बाकी बचे आटे में मिला देंगे। और ये देखिए मैंने छोटी छोटी पूड़ियाँ बना ली है। इन पूड़ियों के बीच में रख देंगे आलू के बॉल्स जो हमने बनाए थे ना, उसे हम रख देंगे।
और बस इस तरह से चारों कोनों को एक साथ में मिलाते हुए आलू के बॉल्स को पैक कर देना है। आलू की स्टफिंग बाहर नहीं निकलनी चाहिए, बस इस तरह से गोल घुमाते हुए ऊपर का जो सेंटर है ना, इसे प्रेस देते हुए दबा देंगे। और इस तरह से सभी कचौड़ियाँ तैयार कर लेना है। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। पैन में मैंने तेल पहले से गर्म होने रख दिया था। एक एक करके सभी कचौड़ियाँ हमें शैलो फ्राई कर लेना है। आप चाहे तो इन कचौड़ियों को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम इस नाश्ते को हेल्थी बना रहे हैं, इसीलिए हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। और बस इस तरह से पलटते हुए हमें इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। और आप देख सकते हैं कचौड़ी अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है, इसे हम तेल में से निकाल लेंगे। एक बार आप इन कचौड़ियों को ज़रूर बना के देखें और कैसी बनी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही नए हैं मेरे चैनल पे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ में।